नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से एक नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम लोग class 10th के लिए कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस लेकर आए हुए हैं, ठीक है। ये हिंदी का क्वेश्चन है और इसको आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ये वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है। क्या क्वेश्चन है, क्या उसका सही आंसर होगा, चलिए सब कुछ हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ से फटाफट से हम लोग शुरू कर लेते हैं। और ये आपका प्रैक्टिस सेट 1 है और इसके बाद आप लोग को प्रैक्टिस सेट 2 देखने को मिलेगा, ठीक है। विषय हिंदी और class 10th, ओके। चलिए क्या क्वेश्चन है, क्वेश्चन देखिएगा। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, अट नहीं रही है जो कविता है, कविता के कवि निम्न में से कौन है? अट नहीं रही है जो कविता है आप लोगों का, उसका कवि कौन है? इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ठीक है। ऑप्शन ए आपका यहाँ बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, अट नहीं रही है कविता में कवि ने किनका वर्णन, किसका वर्णन किया है, ठीक है। अट नहीं रही है जो कविता है, इसमें कवि ने किसका वर्णन किया है? तो इसमें प्राकृतिक का सौंदर्य का वर्णन किया है, ठीक है। प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन किया है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा। यहाँ पर 3 नंबर क्वेश्चन है, अट नहीं रही ये कविता में चारों तरफ किसकी सुंदरता फैली हुई है? अट नहीं रही ये जो कविता है, इसमें चारों तरफ, अ, किसकी सुंदरता फैली हुई है? तो फागुन की सुंदरता फैली हुई है। ऑप्शन ए आपका यहाँ पर बिल्कुल आपका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा। यहाँ पर 4 नंबर क्वेश्चन है, फागुन मास में कैसी हवाएँ चल रही है? फागुन मास में कैसी हवाएँ चल रही है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? मादक, ठीक है, मादक। ऑप्शन डी आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिएगा 5 नंबर क्वेश्चन है, फागुन मास के कारण लोगों के चेहरे पर क्या है? फागुन मास के कारण लोगों के चेहरे पर क्या है? इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब आप लोगों को कमेंट करके बताना है। 5 नंबर के आंसर आप लोगों को कमेंट करके बताना है, ठीक है। चलिए फटाफट से अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर 6 नंबर क्वेश्चन है, वन के वैभव में क्या कूट कूट कर भरा है? वन के वैभव में क्या कूट कूट कर भरा है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन देखिएगा और बताइएगा, ठीक है। रंग बिरंगे पत्ते, विशाल पर्वत एवं नदियाँ, अपार जल या शोभा और सौंदर्य। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? वन के वैभव में क्या कूट कूट कर भरा है? तो शोभा और सौंदर्य, ठीक है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा। यहाँ पर 7 नंबर क्वेश्चन है, फागुन अन्य ऋतुओं, फागुन अन्य ऋतुओं में से किस प्रकार भिन्न होता है? फागुन जो है अन्य ऋतुओं से किस प्रकार भिन्न होता है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सुहावने मौसम के कारण। ऑप्शन ए आपका यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा। यहाँ पर 8 नंबर क्वेश्चन है, कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो, पंक्ति में किसका विशिष्ट, विशिष्टता व्यंजित हुई है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? फूलों की। ऑप्शन डी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म कब हुआ? ठीक है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म कब हुआ, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ठीक है, तो याद रखिएगा 1899 ईस्वी। कब? 1899। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा, ठीक है।
अब यहाँ देखिएगा दस नंबर क्वेश्चन है, अट नहीं रही है कविता में किसका आभा हट नहीं रही है, ठीक है, किसका आभा हट नहीं रही है, अट नहीं रही जो कविता है इसमें किसकी आभा हट नहीं रही है, किसके कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो फागुन की, ठीक है, ऑप्शन डी आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। अब हम लोग कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिएगा ग्यारह नंबर है, और अट नहीं रही है कविता में फागुन के मौसम में किस फूल का रंग लाल होता है, किस फूल का रंग लाल होता है, तो पलाश फूल का रंग लाल होता है, ठीक है, ये आपका उत्तर हो जाएगा। इसको नोट कर लीजिएगा, याद भी कर लीजिएगा। अट नहीं रही कविता में कवि को आकाश में उड़ने के लिए कौन पंख दे देता है, कौन पंख दे देता है, तो फागुन का महीना पंख दे देता है, ठीक है, आकाश में उड़ने के लिए। इसका उत्तर हो जाएगा, इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिएगा तेरह नंबर क्वेश्चन है, फागुन में ऐसा क्या होता है जो बाकी ऋतुओं से भिन्न होता है, ठीक है, तो इसका क्या उत्तर हो जाएगा वो देखिएगा। फागुन का मौसम बहुत ही अच्छा और सुहावना होता है। यह ऐसा मौसम है जब प्रकृति अपने सुंदरतम रूप में होती है। जगह जगह फूल खिले होते हैं, पेड़ पौधों में पुराने पत्ते झड़कर नए पत्ते निकलने लगते हैं, धरती से सर्वत्र सर्वत्र फूल खिले हुए रहते हैं। ऐसा सौंदर्य अन्य ऋतुओं में दिखाई नहीं देता है, इसलिए ये बाकी ऋतुओं से अलग दिखता है, भिन्न होता है, ठीक है। ये आपका उत्तर हो जाएगा, इसको आप लोग नोट कर लीजिए, बहुत ईजी आंसर है और इसको आप लोग आसानी से याद भी कर पाइएगा, ठीक है। तो इसको फटाफट से नोट कर लेना है और याद कर लेना है। चौदह नंबर क्वेश्चन देखिएगा, कवि की आँख फागुन की सुंदरता से क्यों नहीं हट रही है, ठीक है, कवि की जो आँख है फागुन की सुंदरता से क्यों नहीं हट रही है, उसका आंसर देख लीजिएगा क्या हो जाएगा। फागुन बहुत मतवाला, मस्ती और शोभाशाली है, ठीक है, उसका रूप सौंदर्य रंग बिरंगे फूलों, पत्तों और हवाओं में प्रकट हो रहा है, ठीक है। और फागुन के कारण मौसम इतना सुहावना हो गया है कि उस पर से आँख हटाने का मन ही नहीं करता, ठीक है। ये इसका उत्तर हो जाएगा, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा, ठीक है। नोट करना है मतलब याद भी करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और यहाँ देखिएगा पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, प्रस्तुत कविता में कवि ने प्रकृति की व्यापकता का वर्णन किन रूपों में किया है, इसका क्या उत्तर हो जाएगा वो देखिएगा। इसका उत्तर हो जाएगा कवि निराला को, निराला मतलब सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जो है उनके बारे में बोला जा रहा है। कवि निराला जी को या निराला को फागुन का मास अत्यंत सुंदर लगता है, ठीक है। कवि जो है इस कविता के सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, तो उनको ये जो फागुन का मास है बहुत सुंदर लगता है। उन्होंने प्रकृति की सौंदर्य की व्यापकता का वर्णन कई रूपों में किया है। कवि कह, कहता है कि जब तुम सांस लेते हो तो घर घर भर जाता है, अर्थात मौसम के सौंदर्य का प्रभाव इतना ज़्यादा है कि पूरा वातावरण सुगंध से भर जाता है, ठीक है। उन्होंने एक जगह लिखा है कि उड़ने को पर पर कर देते हो, अर्थात फागुन का प्रभाव कभी कवि और अन्य लोगों में इतना हो गया है कि मन प्रफुल्लित होकर आकाश में उड़ने लगता है, ठीक है। उनका मन कहीं एक जगह स्थिर नहीं होता, बल्कि प्रकृति के चारों दिशाओं के रूप सौंदर्य को निहारने के लिए प्रतिपल यहाँ वहाँ भटकते रहता है, ठीक है। यह कहा जा सकता है कि धरती का सर्वत्र फागुन मास की शोभा स्पष्ट नजर आने लगती है, ठीक है। ये इसका उत्तर हो जाएगा। उत्तर थोड़ा सा काफ़ी बड़ा, काफ़ी बड़ा है, लेकिन आप लोग याद कीजिएगा तो हिंदी का और कुछ समझ में आ, मतलब बहुत हद तक समझ में आता है, तो आप लोग आसानी से याद कर पाइएगा, ठीक है। ऐसा कुछ ज़्यादा हार्ड नहीं है, ठीक है। तो फटाफट से इसको भी आप लोग को याद कर लेना है और कोशिश कीजिएगा वेबसाइट पे आप लोग जो लोग मतलब चाहते हैं कि नहीं हम कम याद करें, तो वो लोग वेबसाइट पे विजिट कर लीजिएगा, वहाँ देख लीजिएगा कौन कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उस हिसाब से आप लोग याद करिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन क्या है, फागुन मास में प्रकृति में क्या परिवर्तन दिखने दिखने को मिल दिखने लगते हैं, ठीक है। तो इसका क्या उत्तर हो जाएगा वो देख लीजिएगा। फागुन मास में प्रकृति अपने सर्वोत्तम रूप में होती है। पेड़ पौधों में पेड़ पौधों से पुराने पत्ते झड़कर नए नए और कोमल पत्ते निकलने लगते हैं। कहीं पलाश के फूल खिलने लगते हैं तो कहीं साल के पत्ते निकलने लगते हैं और कहीं फूलने लगते हैं। पूरा वातावरण सरई फूल और पलाश के फूलों से सफ़ेद लाल रंग से पट जाता है, ठीक है। ये आ, आपका उत्तर हो जाएगा, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा। और इस वीडियो में हम लोग सोलह क्वेश्चन ही रहने देंगे और फिर हम लोग अगले वीडियो में जो भी कुछ रहेगा अगले वीडियो में देखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग को एक और बात बता देते हैं, बहुत जल्द यहाँ इस चैनल पे मैं आप लोगों के लिए और कुछ पैराग्राफ भी अपलोड करने वाला हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए और वीडियो पसंद पड़े तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। और उससे पहले एक और ज़रूरी सूचना, जो लोग मतलब चाहते हैं कि कुछ Important Question याद करें, देखिए आप लोग को पता है कि जो क्वेश्चन करवाया जाता है वो आप लोग का बोर्ड परीक्षा के लिए भी इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। बोर्ड परीक्षा दो <coughs> दो हज़ार पच्चीस में जो आप लोग देने वाले हैं, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को वेबसाइट का लिंक मिलेगा और हो सकता है कि पेज का डायरेक्ट लिंक मिले तो वहाँ पर जाकर इस सारे क्वेश्चन को चेक कर लेना, वहाँ पर इंपॉर्टेंट भी टैग किया हुआ रहेगा तो उसको आप लोग ज़्यादा फोकस कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।